गुड आफ्टरनून डियर स्टूडेंट्स, नमस्ते। आप सभी देख रहे हैं ई विद्या चैनल नंबर 10 और मैं हूं आपके साथ कुसुम प्रसाद। तो स्टूडेंट्स, आज आप सभी विद्यार्थियों के लिए हम हिंदी का सब्जेक्ट लेके आए हैं कक्षा 10 के विद्यार्थियों के लिए। और तो आप अपनी पाठ्य पुस्तक क्षितिज भाग 2 निकालिए और उसमें आज हम पढ़ने वाले हैं संगतकार पाठ। तो इसको बताने के लिए हमारे स्टूडियो में हमारी एक्सपर्ट भी मौजूद है, मैं परिचय करा देती हूँ। संध्या मैम, आपका बहुत बहुत स्वागत, नमस्कार।
नमस्कार, सभी को नमस्कार।
संध्या मैम है प्रोफेसर अध्यक्ष भाषा शिक्षा विभाग NCERT से। तो मैम बताएंगी संगतकार पाठ को और विस्तार से बताएंगी, तो आप ज़रूर जुड़िए इससे। आप सभी अपने feedback, अपने सुझाव अब हमें दे सकते हैं हमारे विभिन्न माध्यमों के ज़रिए। आप हमें कॉल कर सकते हैं 8800440559 पर, और आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं। हमारा ईमेल आईडी है D T H dot class ten at the rate C I E T dot N I C dot I N पर। तो अब हम रुख करते हैं मैम की तरफ, संध्या मैम की तरफ। तो मैम, जैसे कि पाठ का नाम है संगतकार, तो संगतकार को ही हमारे जो स्टूडेंट्स एंड लर्नर्स हमें देख रहे हैं उसके बारे में बताइए कि संगतकार किसे कहते हैं और क्या ये कविता है, आ, क्या कुछ है इसमें मैम, आप बताइए।
हम्म, हम्म। आ, कुसुम जी, ऐसा बिल्कुल सही है। सबसे पहले तो सवाल यही उठेगा मन में कि ये संगतकार क्या है।
जी। हम्म।
जहाँ तक स्टूडेंट्स का सवाल है वो तो बाकायदा इसको जानते हैं क्योंकि उनकी किताब में ये शामिल है, तो पता है कि ये कविता है। आ, लेकिन आ, बहुत से और लोग भी दर्शक जुड़े होंगे जो शायद ना समझ पाएँ। तो संगतकार एक कविता है और ये मंगलेश डबराल नामक कवि ने इसे लिखा है और जो कक्षा 10 में पढ़ाई जा रही है, क्षितिज भाग 2 में शामिल है, जो कि NCERT की किताब है। तो सबसे पहले मुझे लगता है कि हम लोग संगतकार पर समझ लें, जान लें कि संगतकार क्या होता है।
बिल्कुल। जी। हम्म।
संगतकार शब्द आखिर आया होगा दिमाग में तो क्यों आया होगा कवि के दिमाग में।
जी।
तो इस पर हम बात करें, इससे पहले मैं अपने साथियों को कुछ वीडियो क्लिप दिखाना चाहूँगी जो प्रसार भारती द्वारा बनाए गए हैं और प्रसार भारती के ही ये कुछ उस, उससे ही कुछ अंश लिए हैं हमने। तो सबसे पहले मैं आपको उस वीडियो की ओर ही ले चलते हैं, सुनते हैं, फिर इस पर हमें बात करूंगी। दूसरा वीडियो फिर हम देखते हैं।
क्यों तरसाऊं अंतरयामी आय मिला कृपा कर स्वामी आय मिला कृपा कर स्वामी मीरा दासी जन्म जन्म की मीरा दासी जन्म जन्म की पड़ी तिहारो पाय क्यों तरसा।
जी आ, अभी हमने ये दो वीडियोस देखे, क्लिपिंग्स देखी, तो इसमें आ, क्या था मैम?
साथियों, जो अभी वीडियो हमने देखा है, आ, उस वीडियो में जो आपने सुना, आपने देखा होगा कि एक मुख्य गायक, जो पहला वीडियो था उसमें पंडित मनीराम मुख्य गायक थे और उसके साथ जो बैठे हुए थे पंडित जसराज बैठे हुए थे।
जी। हम्म।
पंडित जसराज का नाम सबने आपने सुना होगा, बहुत बड़े शास्त्रीय गायक थे। लेकिन उस दौर में जिस समय यह वीडियो बना था उस समय वह केवल एक शिष्य थे जो कि मणिराम के शिष्य थे, पंडित मणिराम के शिष्य थे। पंडित मणिराम उस समय बड़े गायक थे और उनके साथ पंडित जसराज भी गा रहे थे। आपने देखा होगा कि जब पंडित मणिराम गा रहे थे तो जसराज जी की आवाज़ बहुत धीमी थी, थोड़ी थोड़ी, धीरे धीरे, बहुत ऊंची आवाज़ नहीं थी। वो संगतकार की भूमिका में वहाँ पर थे और उनके साथ तबले और बहुत से और वाद्य थे, उन वाद्यकारों ने भी उनका संगत किया। तो ये सारे संगतकार की भूमिका में थे। ठीक इसी तरह आपने देखा कि सुब्बुलक्ष्मी, एम एस सुब्बुलक्ष्मी, एम एस सुब्बुलक्ष्मी का जो आ, आपने वीडियो देखा, बहुत बड़ी गायिका, कर्नाटक संगीत की बहुत जानी मानी गायिका रही हैं, सभी जानते हैं। और उनके साथ एक शिष्या भी थी उनकी, उनकी आवाज़ भी थोड़ी थोड़ी आ रही थी। हालांकि इन वीडियोस में आपने देखा होगा कि तबले पर बैठे हुए लोग भी हैं, तानपुरे पर बैठे हुए लोग भी हैं, अन्य वाद्य यंत्रों पर भी लोग बैठे थे। उन सब की आवाज़ मुख्य गायिका की आवाज़ के साथ मिल रही थी, यानी अलग से वह नहीं, ना तो अलग अलग से तानपुरा सुनाई पड़ रहा था, ना अलग से तबला सुनाई पड़ रहा था, ना अलग से उनकी शिष्या का की कोई आवाज़ सुनाई पड़ रही थी। एक मिली हुई आवाज़ जो उनके अपने गुरु के साथ उस वक्त मिली हुई थी। बिल्कुल उसी तरह पंडित मनीराम वाले में भी आपने देखा।
जी।
पंडित मनीराम वाले में मैं आपने एक बात और भी देखी होगी कि उसमें ये वीडियो आप प्रसार भारती के साइट पर जाकर देख भी सकते हैं पूरा, कि जब यह गा रहे थे पंडित जसराज तो बहुत ही जैसे रुक, जब उनकी पंडित मनीराम की आवाज़ रुक रही थी तो वो शुरू कर दे रहे थे, बहुत ही धीमी सी आवाज़ एक आ रही थी।
हम्म। जी।
तो संगतकार की जो भूमिका होती है वो ऐसी ही होती है, वो बहुत ही एक धीमी सी आवाज़ और जो अपने गुरु के साथ या यूँ कहें कि मुख्य गायक के साथ अपनी आवाज़ मिलाता है, एक तो ये है।
हम्म।
दूसरा ये भी है कि जितने भी वाद्य यंत्रों के साथ लोग जुड़े हुए हैं वो भी संगतकार की भूमिका में है।
हम्म।
तो यानी संगतकार एक संगीत में प्रयोग किए जाने वाला शब्द है मुख्य रूप से तो, लेकिन इसका आ, समाज के अंतर्गत भी, समाज के स्वरूप में भी इसको देखा जा सकता है, अपने आसपास भी इसके स्वरूप को समझा जा सकता है।
जी।
कविता और कवि को समझते हुए ये बात हम लोग समझने का प्रयास करेंगे।
जी मैम, और बहुत ही खूबसूरती से हमारे स्टूडेंट्स एंड लर्नर्स को आपने इसका परिचय कराया संगतकार का, क्योंकि आपने आ, आ, बिल्कुल क्लिप्स दिखाए और बहुत ही खूबी से वो समझ गए होंगे कि जिस तरह से आपने परिचय दिया संगतकार के बारे में। और आपने जिक्र किया कि कवि मंगलेश डबराल जी ने इस कविता को लिखा है, वो इसके ऑथर हैं, तो हमें कुछ इनका भी जीवन परिचय बताइए कि वो किस तरह के व्यक्ति थे, उन्होंने कौन-कौन से पार्ट और कविताएं लिखी हैं।
जी बिल्कुल,
जी मैम।
बहुत सी लिखी हैं। मंगलेश डबराल एक बहुत ही अपने समय के जाने माने कवि रहे हैं। आ, उनकी अब तो नहीं है वो, लेकिन उनके उनका जन्म हुआ था 1948 में, 1948 में उनका जन्म हुआ और वो उत्तराखंड के रहने वाले थे।
जी।
आ, वहाँ से आकर के उन्होंने बहुत से पत्रों में यानी पत्रकार के रूप में अपने जीवन की शुरुआत की। पेट्रियट में काम किया, प्रतिपक्ष में काम किया, आसपास में काम किया और पूर्वाग्रह नाम की एक बहुत ही महत्वपूर्ण पत्रिका भारत भवन से निकलती थी, उसके सह संपादक भी रहे हैं, उसके साथ भी काम किया। अमृत प्रभात में भी काम किया। जनसत्ता नामक जो हिंदी का बहुत ही मशहूर अखबार है, दैनिक पत्र है, उसके साथ भी जुड़े रहे, बहुत समय तक उसके साथ जुड़े रहे और उसके साथ जुड़ जुड़कर कह सकते हैं कि जो साहित्य वाला पृष्ठ आता था वो बहुत ही खूबसूरत बना दिया उन्होंने। एक साहित्यकार जब पत्रकार से होता है तो वो अपने आप में समझ लीजिए कि पत्र भी खूबसूरत हो उठता उठता है, उसके सारे शब्द चमक उठते हैं। तो साहित्य की दुनिया से उस रूबरू कराया, लोगों को, पाठकों को रूबरू कराया उसके ज़रिए जनसत्ता में जब वो थे। आ, इनके जो संग्रह निकले हैं वो पहाड़ पर लालटेन, घर का रास्ता, हम जो देखते हैं, ये आवाज़ भी एक जगह है, ये संग्रह बहुत ही चर्चित हुए काव्य संग्रह है। उनके बारे में एक और बात जो महत्वपूर्ण है वो ये कि अमेरिका के आयोवा यूनिवर्सिटी में वो आए गए थे, शामिल हुए थे, वहाँ पर कुछ समय रहे। वहाँ से लौटने पर उन्होंने जो संस्मरण लिखा, जिसको कुछ लोग यात्रा वृत्तांत भी कह देते हैं, आ, उस उस संस्मरण को पढ़ा जाना चाहिए। वो संस्मरण अपने आप में बहुत ही आ, केवल अमेरिका के बारे में नहीं बल्कि कह सकते हैं अपने देश और अपने देश के उसको दुनिया को जानने में भी मदद करता है। तो इस तरह से मंगलेश डबराल का, का पूरा जीवन आप, आप आगे देख सकते हैं। उनकी कविताओं का अनुवाद, उनके साहित्य का अनुवाद कई भाषाओं में हुआ है, जर्मन में हुआ है, रूसी में हुआ है, स्पेनिश में हुआ है और पोल्स्की में हुआ है, बुल्गारी में हुआ है, बहुत सी भाषाओं में हुआ है। और बहुत से पत्रों से, संचार माध्यम, साहित्य, सिनेमा की भाषा से वो बात बाकायदा वाकिफ थे। और यही कारण है कि संगतकार जैसी कविता लिख लिखने में उन्हें सहायता मिली होगी, क्योंकि उसकी शब्दावली जब आप देखेंगे ना, जिसको हम लोग रजिस्टर कहते हैं, तो उसकी पूरी शब्दावली पर आप ध्यान दें तो वो पूरी शब्दावली बिना संगीत को जाने, बिना सिनेमा और उस संगीत की चित्रों की दुनिया को जाने, ये सब शब्दावली किसी के मन मन में आ नहीं सकती।
हम्म। जी।
तो लेखक इस पर लिखता रहा है। और एक और महत्वपूर्ण बात है कि मंगलेश डबराल जब भी लिखते, ये इन्होंने तो संगतकार तो लिखा ही है, आप उनकी कविताओं को एक बार और कविताओं को पढ़ने का प्रयास करिएगा। उन्होंने बहुत से म्यूजिक में जो संगीतकार हैं उन पर भी कविताएं लिखी हैं, जैसे आमिर खां पर लिखी हैं, और ऐसे राह चलते जो लोग गाने वाले हैं उन पर भी उनकी दृष्टि गई है। तो एक संगीत की दुनिया से बाकायदा वो वाकिफ रहे हैं और पहाड़ में रहे हैं तो जाहिर है पहाड़ी धुन और वो पूरा संगीत की दुनिया से वो पूरा को जानते थे। तो कला और साहित्य के संबंध को भी इस कविता के द्वारा देखा जा सकता है, जिसको हम लोग आर्ट इंटीग्रेटेड लर्निंग कहते हैं।
जी मैम। जी।
कला से जुड़ा हुआ जो सीखना होता है, कला से जुड़कर सीखना होता है, वो इसके ज़रिए भी आप देख सकते हैं कि कैसे ये शब्दावली हमारे साहित्य की शब्दावली का विस्तार करती है, कविता की शब्दावली का विस्तार करती है।
जी। बिल्कुल मैम, बहुत बढ़िया।
तो इस रूप में भी इसे देखा जा सकता है।
बहुत बढ़िया, बहुत ही महान शख्सियत है ये। और आपने जैसा बताया कि हमारे स्टूडेंट्स ज़रूर सर्च करेंगे इनके बारे में और कुछ जानेंगे और पढ़ेंगे, जैसा कि आपने जिक्र किया। मैम हम संगतकार पढ़ रहे हैं, ये कविता है, तो जब तक कविता पढ़कर ना सुनाई जाए तब तक कुछ कमी सी रहती है।
जी जी।
जी।
आ, ये तो हम लोग हर बार ही कहते हैं और फिर कहेंगे ज़रूर, जब जब भी मिलेंगे ज़रूर कहेंगे कि कविता दरअसल कही जाती है, शेर कहे जाते हैं।
हम्म। जी। हम्म। हम्म।
आपने सुना होगा, शेर लिखे नहीं जाते हैं, शेर कहे जाते हैं।
हम्म। जी। जी।
कबीर ने भी जब अपनी कविता कही, सुनो कहते कबीर सुनो भाई साधो, तो वो सुनने की ही बात करते हैं।
हम्म। हम्म। बिल्कुल।
यानी कविता एक विधा ही ऐसी है जो लिखने की नहीं बल्कि कहने की विधा है।
जी। जी, बिल्कुल।
तो कहा जाता है, तो कहना बहुत महत्वपूर्ण है। यानी जिस तरह लिखी जाती है, कहीं ना कहीं लेखक के मन में, कवि के मन में एक पाठक भी होता है, उसके सामने बैठा हुआ पाठक होता है जिसको वो सुना रहा होता है, कह रहा होता है।
बिल्कुल।
तो उस दृष्टि से भी कविता को पढ़ना बहुत महत्वपूर्ण है, उससे काफ़ी कुछ, कुछ अर्थ खुलने लगता है।
हम्म।
तो चलिए एक बार पढ़ के देखते हैं। हालांकि कोई आदर्श पाठन नहीं है, ये ध्यान रखिएगा। इसको आप बहुत बेहतर तरीके से, अलग तरीके से पढ़ सकते हैं। बस कोशिश ये करिए कि कविता के मूल भावों तक पहुंचने का प्रयास करें पढ़ते हुए, ये ध्यान रखें।
जी, जी, बिल्कुल।
तो उस जिस उतार चढ़ाव के साथ कोशिश हमें करनी, इसको अलग अलग लोग अलग अलग तरीके से पढ़ सकते हैं। मैं एक प्रयास करती हूँ।
मुख्य गायक के चट्टान जैसे भारी स्वर का साथ देती वह आवाज सुंदर, कमजोर, कांपती हुई थी। वह मुख्य गायक का छोटा भाई है या उसका शिष्य, या पैदल चलकर सीखने आने वाला दूर का कोई रिश्तेदार। मुख्य गायक की गरज में वह अपनी गूंज मिलाता आया है प्राचीन काल से। गायक जब अंतरे की जटिल तानों के जंगल में खो चुका होता है या अपने ही सरगम को लांग कर चला जाता है भटकता हुआ एक अनहद में, तब संगतकार ही स्थायी को संभाले रहता है। जैसे समेटता हो मुख्य गायक का पीछे छूटा हुआ सामान, जैसे उसे याद दिलाता हो उसका बचपन जब वह नौसिखिया था। तार सप्तक में जब बैठने लगता है उसका गला, प्रेरणा साथ छोड़ती हुई, उत्साह अस्त होता हुआ, आवाज से राख जैसा कुछ गिरता हुआ, तभी मुख्य गायक को ढाढ़स बधाता कहीं से चला आता है संगतकार का स्वर। कभी-कभी वह यूं ही दे देता है उसका साथ, यह बताने के लिए कि वह अकेला नहीं है, और यह कि फिर से गाया जा सकता है गाया जा चुका राग। और उसकी आवाज में जो एक हिचक साफ सुनाई देती है या अपने स्वर को ऊंचा न उठाने की जो कोशिश है, उसे विफलता नहीं, उसकी मनुष्यता समझा जाना चाहिए। तो ये एक पाठ है इसका। इस पाठ के जरिए अगर हम इस कविता को समझने का प्रयास करें तो मैंने जहाँ जहाँ उतार चढ़ाव डाला था कोशिश करके, मैंने भी प्रयास किया था, इस कविता की संगत की थी मैंने <laughs> आप कह सकते हैं, क्योंकि कविता कविता एक मुख्य है मेरा आज का विषय, और इस मुख्य विषय के साथ संगत करने के लिए हमने भी प्रयास किया।
जी। हम्म। जी। बहुत सुंदर संगत की जी। जी।
तो आप समझ पा रहे होंगे कि हमने कहाँ कहाँ रुकना और कहाँ कहाँ उतरना की कोशिश की, और आप अपने ढंग से भी इसको प्रयास करें।
हम्म।
चलो साथियों, सबसे पहले तो हम समझने का प्रयास करते हैं कि मुख्य गायक के चट्टान जैसे भारी स्वर का साथ देती। सबसे पहले ही चट्टान पर हमारा ध्यान जा रहा है कि चट्टान क्या है, आखिर क्यों चट्टान जैसी भारी स्वर, आखिर चट्टान की विशेषता क्या होती है, स्वर की विशेषता ये हो सकती है कि नहीं हो सकती है, दोनों को अगर हम साथ मिलाकर देखें तो।
जी। हम्म हम्म। हम्म। जी जी।
तो सबसे पहले तो हमें देखना चाहिए कि चट्टान की सबसे बड़ी विशेषता है कि वो हिलती नहीं है, वो एक ही जगह रहती है, स्थिर होती है।
हम्म।
तो चट्टान जैसा भारी स्वर कहना मतलब जब एक उस स्वर के उस ऊंचाई तक पहुंच चुका है गायक, जहां उस उसके भारी स्वर का टक्कर उस कोई और देने वाला उस वक्त उस वक्त नहीं है, या यूं कहिए कि उसके भारी स्वर को कोई डिगा नहीं पा रहा है, वहां चट्टान से बिल्कुल, हाँ, तो चट्टान जैसा भारी स्वर जो जिसको डिगा नहीं सकता कोई।
हम्म। हम्म। यानी तुलना करिए चट्टान से, जैसे चट्टान अडिग रहता है तो वैसे जो उनका स्वर है। जी। हम्म हम्म।
लेकिन उसके ठीक दूसरी लाइन में आ रहा है कि वह आवाज सुंदर, कमजोर, कांपती हुई थी।
हम्म।
अब वह संबोधन जो है वो संगतकार के लिए है।
जी। जी।
वह संबोधन, वह संगतकार यहाँ आया नहीं है, लेकिन वह संबोधन जो है यहाँ पर संगतकार के लिए आया है।
संगत कर।
तो वह जो आवाज थी वो सुंदर थी, कमजोर थी और कांपती हुई थी।
हम्म।
ये हमारा ध्यान जाएगा, विद्यार्थियों का हमारे जरूर ध्यान जाता होगा कि कमजोर है और कांपती हुई है तब भी सुंदर है।
हम्म। सुंदर है।
कैसे हो सकता है कि कमजोर और कांपती हुई फिर भी सुंदर?
जी। जी।
तो एक कंपन सी आवाज की हमेशा आपने देखा होगा, जब शास्त्रीय संगीत आप सुनते होंगे तो आप देखते होंगे कि आवाज में एक कंपन, यानी रियाज का जितना अच्छा रियाज होता है उतना ज्यादा कंपन वो खूबसूरत ढंग से दिखाई पड़ता है।
हम्म। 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 जी, जी।
एक तो ये, और दूसरी बात, हमारे यहाँ जो एस्थेटिक्स है, सौंदर्य को आप ध्यान दीजिएगा कि जहाँ कहीं सौंदर्य का जिक्र आया है, एक हमेशा डरे सहमे हुए को सौंदर्य माना गया है, सुंदर माना गया है।
हम्म। जी। जी।
आ, ये और बात है कि अपने आप में विवाद का विषय है और इस पर एक चर्चा होनी चाहिए, अलग ढंग से इस पर चर्चा विमर्श किया जाना चाहिए कि जो डरा हुआ, जो सहमा हुआ है वही क्यों सुंदर होगा, जो कमजोर है वही क्यों सुंदर होगा, उसमें वो उसकी ताकत को क्यों नहीं हम सुंदर बना सकते हैं, वो एक अलग मुद्दा है।
हम्म, हम्म। हम्म। वही क्यों सुंदर होगा। हम्म, हम्म। जी।
लेकिन इसमें कम से कम संगीत के अर्थ में तो इसे हमें समझने की जरूरत है कि जब गायक गा रहा होता है और खासतौर से संगतकार, तो बहुत ही एक धीमी सी कंपन के साथ, आपने हमेशा सुना होगा जब उसके शिष्य या कोई संगतकार गा रहे होते हैं तो हमेशा उसकी आवाज मुख्य गायक से थोड़ी धीमी होती है, थोड़ी कम होती है।
धीमी होती है। हम्म।
तो ये एक महत्वपूर्ण बात है इसमें। दूसरी बात ये भी इन्होंने कह दिया कि यह कौन हो सकता है, आखिर ये कौन है जो गा रहा होगा, तो कोई शिष्य हो सकता है, कोई भाई हो सकता है, हो सकता है गायक का।
हम्म। हम्म।
जैसे कि अभी आपने देखा कि पंडित मनीराम के शिष्य पंडित जसराज जैसा जो बड़ा गायक बाद में चल करके बहुत बड़ा गायक बना, तो वो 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 भी हो सकते हैं, ऐसा व्यक्ति भी हो सकता है।
जी।
कोई दूर से चलकर आने वाला, कोई सीखने वाला व्यक्ति भी हो सकता है। तो वो बहुत से लोग हो सकते हैं। एक और बात जो आ, आई है तीन चार पंक्तियों के बाद, वो ध्यान जाना चाहिए, मुख्य गायक की गरज में वह अपनी गूंज मिलाता आया है प्राचीन काल से।
हम्म।
फिर वही संबोधन है, वह वह संबोधन उप, ये उपसर्ग है, ये उपसर्ग है, तो ये उसी संगतकार के लिए आया है।
वह संगत जी। हम्म।
और वो संगतकार जो है वो प्राचीन काल से उसका जो स्वरूप है, उसकी जो भूमिका है, वही भूमिका है। और वो क्या भूमिका है?
हम्म।
कहते हैं कि मुख्य गायक की गरज में गूंज मिलाता आया है।
गूंजा जी।
आप ध्यान दीजिए कि मुख्य गायक की गरज में गूंज मिलाना, गूंज क्या है? प्रतिध्वनि है।
हम्म।
मुख्य गायक के जो जो स्वर है, जो स्वर जब उसका ऊंचा उठता है तो उस स्वर के साथ प्रतिध्वनि मिलाना, जैसा ऐसा गाना कि लगे जैसे ये उसकी प्रतिध्वनि हो।
हम्म। हम्म। प्रतिध्वनि।
तो संगतकार इस तरह से अपने स्वर को लेके आता है, इस तरह से अपना गायन प्रस्तुत करता है कि लगता है कि वह उस मुख्य गायक की एक प्रतिध्वनि है।
प्रतिध्वनि।
ये प्रतिध्वनि अपने आप में बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि गूंज जब होती है, आप पहाड़ों में जब आप आवाज़ देते हैं तो आपकी आवाज़ की प्रतिध्वनि आ रही होती है, तो ये उसी तरह की प्रतिध्वनि है।
हुँ, हुँ, हुँ। जी, जी।
ये प्रतिध्वनि आना, जो तुम गा रहे हो, जो तुम कह रहे हो, जो मुख्य नायक की भूमिका में है या मुख्य गायक की भूमिका में है, तो उसकी प्रतिध्वनि सुनाई पड़नी चाहिए संगतकार में, चाहे वो तबले पे बैठा हो, चाहे वो गायन के रूप, रूप में बैठा हो, गायक के रूप में बैठा हो, चाहे वो तानपुरे पर बैठा हो, किसी, चाहे वो सितार पे बैठा हो, तो किसी भी वाद्य के साथ बैठा हो या स्वर के साथ बैठा हो, दोनों ही स्थितियों में उसकी प्रतिध्वनि ही महत्वपूर्ण है, ना कि उसका मुख्य स्वर।
हुँ। जी। जी।
मुख्य स्वर तो मुख्य गायक का ही रहेगा।
गायक, जी।
यानी हर किसी की अपनी एक भूमिका है। हमारे समाज में भी हर किसी की अपनी एक भूमिका है, कोई एक तरीके से नहीं, हर कोई नायक, कोई भी नायक, चाहे वो राजनीति की दुनिया देख लीजिए, समाज की दुनिया में देख लीजिए, गांधी जी इतने ज़्यादा जो जननायक बन पाए तो जनता के बल पे बन पाए।
जी। जी।
जनता उस समय संगत कर रही थी, जनता उनका साथ दे रही थी, संगत कर रही थी, तो जनता के साथ जो इतनी भीड़, इतनी जो हुजूम इकट्ठा होता था, तो उस हुजूम के बल पर, उस हुजूम की संगत के साथ ही गांधी जैसा व्यक्ति एक सपना देख सका कि भारत को आज़ाद कराना है।
बिल्कुल। हुँ, हुँ। जी।
<laughs> तो भारत को आज़ाद कराने का सपना देखना और उस पर परिपूर्णता में कह सकती है कि उस पर सफल भी हो पाना, ये अपने आप में नहीं, ऐसे ही नहीं हो गया।
हुँ।
वो इसलिए हो पाया कि वह उनके साथ बहुत से लोग थे, बहुत से संगत करने वाले लोग थे, तो वो संगतकार थे।
बिल्कुल।
तो समाज में भी इसको अगर समझा जाए, मुख्य रूप से तो संगीत की बात यहाँ कवि कर रहा है, लेकिन समाज, समाज की के रूप में भी देखा जाए तो समाज में जो नायकत्व प्राप्त करता है, चाहे वो गांधी हो या कोई अन्य व्यक्ति हो, तो नायकत्व प्राप्त करने वाला वह व्यक्ति यूं ही नहीं नायकत्व प्राप्त करता है, उसके पीछे बहुत से लोग होते हैं, वो जनता होती है, आम आदमी होते हैं, उस आम आदमी की आवाज होती है।
हुँ। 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 बिल्कुल।
तो ये कविता हमें उस ओर ले जाती है कि हर किसी की अपनी एक भूमिका है, हर कोई महत्वपूर्ण है और हर कोई अपनी भूमिका में ही रहे, यह भी महत्वपूर्ण है।
हुँ। बिल्कुल। मैम ये छोटे से शब्द संगतकार में कितना बड़ा अर्थ छुपा हुआ है और आपने बहुत ही खूबसूरती के साथ हमारे स्टूडेंट्स एंड लर्नर्स को बता रहे हैं आप कि संगतकार संगीत जो गायक है वो तो महत्वपूर्ण है ही, संगतकार भी कम महत्वपूर्ण नहीं है।
<laughs> जी। हाँ, हाँ। उतनी ही, उतना ही महत्वपूर्ण है, क्योंकि अगर ना करे तो आगे चल करके कविता में ये बात आती भी है कि अगर संगतकार, खास तौर से शास्त्रीय गायन में तो ये बहुत जरूरी है कि अगर संगतकार साथ न दे तो कई बार मुख्य गायक बिखर जाता है, मुख्य गायक का वह स्वर वैसा नहीं प्रस्तुत कर पाता है।
जी। जी। हुँ, जी। जी। हुँ, बिल्कुल।
आगे चल के हम देखते हैं तो आगे वो कहते हैं कि गायक जब अंतरे, वह अपनी गूंज मिलाता है प्राचीन काल से, गायक जब अंतरे की जटिल तानों के जंगल में खो चुका होता है या अपने ही सरगम को लांग कर चला जाता है, भटकता हुआ एक अनहद में, तब संगतकार ही स्थायी को संभाले रहता है। ये भी बहुत महत्वपूर्ण है कि कई बार आपने देखा होगा शास्त्रीय गायन में होता क्या है कि शास्त्रीय गायन में गायक जो है अपनी ऊंची आवाज जब अब तार सप्तक पर जब वो पहुंच जाता है, यानी सरगम को पार करता हुआ तार सप्तक तक, जब सातों स्वरों को सारे ग म प ध नी तक पार करता हुआ जब वो तार सप्तक की ऊंचाई तक पहुंच जाता है, तो फिर क्या होता है, उसका लौटना कई बार मुश्किल होता है।
हुँ। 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 हुँ।
आपने ध्यान, ध्यान दिया होगा कि अक्सर वो खो जाता है, अक्सर वो उस अलाप में खो जाता है, वो अलाप जो उसका चलता है उस अलाप की धुन में वह कहीं गुम सा हो जाता है।
हुँ, हुँ। अच्छा। जी।
तो उस गुम हुए मुख्य गायक को स्थायी भाव पर ले आना या संगीत का जो उस, उस स्वर का जो स्थायी था उस मूल तक ले आने में कौन सहायक होता है? संगतकार सहायक होता है।
संगतकार।
फिर उसे याद दिलाता है कि ये है स्थायी, तुम्हें वापस आना है, तुम्हें वापस आना है इस स्थायी पर।
जी। हुँ, जी, बिल्कुल।
ये बहुत महत्वपूर्ण है क्योंकि कोई भी जब हम सपना देखते हैं, कोई भी स्वर या यूं कहें कि संगीत या किसी भी दुनिया में हम आगे जाते हैं तो कई बार हम जुनून में या यूं कहिए कि उस उस सपने में इस तरह खो जाते हैं कि कई बार मूल चीजें हम छूट जाता है हमारे हाथों से।
बहुत महत्वपूर्ण। हुँ। हुँ, बिल्कुल।
तो उस मूल को पकड़े रहना भी बड़ा जरूरी होता है।
बहुत ज़रूरी है। मैम आपने तार सप्तक का ज़िक्र किया तो अ, तार सप्तक किसे कहते हैं मैम? वो भी अ, हमारे स्टूडेंट्स लर्नर्स जानना चाहते हैं।
आ, तार सप्तक वही अभी मैं बता रही हूँ कि तार सप्तक जो है आ, मध्यम सब होता है, मंद्र स्वर, मध्य और मध्य स्वर और मंद्र स्वर और तार सप सप्तक, मध्य सप्तक, ता, तार मंद्र सप्तक और तार सप्तक।
जी। जी।
मंद्र सप्तक वो होता है जो स्वर बहुत धीमी आवाज जब आ, सा इस तरह से बिल्कुल धीमे, और धीमे को संभालना बहुत मुश्किल होता है, तो वो जो वो होता है उसको मंद्र सप्तक कहते हैं।
अच्छा। जी। जी। अच्छा।
लेकिन एक मध्यम सप्तक भी हो जा होता है, और एक होता है जो सारे उसको सा करके जब ऊपर जाता है स्वर तो वो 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 तार सप्तक है, और एक मध्यम है और मध्यम से भी नीचे आता है।
हुँ, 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 हुँ। अच्छा, ऊँचाई वाला तार सप्तक। अच्छा। जी।
तो मध्यम से नीचे वो आता है जब बिल्कुल गूंज सी खाली उसकी रह जाती है, तो वो गूंज वाले को आप कह सकते हैं, तो तार सप्तक उसको कहते हैं।
हुँ, हुँ। जी, जी।
तो इसीलिए कह रहा है कि तार सप्तक जा पर लौट जाने के बाद स्थायी तक लौटना आसान नहीं होता है।
हुँ।
उस स्थायी और मूल भाव तक लौटने के लिए याद दिलाता है संगतकार। फिर कहते हैं कि जैसे, फिर कहते हैं जब संगतकार ही स्थायी को संभाले रहता है, जैसे समेटता हो मुख्य गायक का पीछे छूटा हुआ सामान, जैसे उसे याद दिलाता हो उसका बचपन जब वह नौसिखिया था।
हुँ।
ये भी महत्वपूर्ण है कि जब वो जब वो ऐसा कर रहा होता है तो इसका ये मतलब नहीं कि वो गा नहीं सकता है, वो फिर से लौटा रहा है, वहां तक उस ऊंचाई तक नहीं पहुंच पाया, ऐसा बिल्कुल भी नहीं।
जी। हुँ, हुँ, हुँ। जी।
वो जानबूझकर ऐसा कर रहा होता है और जैसे उसको याद दिला रहा हो कि कभी वह भी एक शुरुआती गायक था।
हुँ।
जैसे आपने पंडित जसराज को देखा अभी इस वीडियो में, पंडित जसराज जो बहुत ही महत्वपूर्ण शास्त्रीय गायक रहे हैं, वो पंडित मनीराम के शिष्य रहे हैं, इसलिए पंडित मनीराम के साथ उस वक्त वो स्वर मिला रहे हैं।
जी, जी, जी। हुँ, हुँ। जी। हुँ।
लेकिन ये ये भी उस समय एक नौसिखिया है वो, लेकिन बाद में चलकर ये पंडित मनीराम की जगह भी लेते हैं, वो समय भी आता है।
जी। जी, जी। बिल्कुल।
तो ऐसी स्थिति होती है, वो जैसे याद दिला रहा हो कि ऐसा हम, वह जरूरी नहीं कि वो हमेशा इसी रूप में रहेगा, उसका स्वर बदलेगा और वो एक मुख्य गायक बनेगा, उसका बचपन याद दिला रहा हो, ये भी बहुत महत्वपूर्ण है।
हुँ।
एक बच्चा छोटा बचपन याद दिला रहा हो, शुरुआती दिन याद दिला रहा हो, जब सीखने के क्षण थे, जब खेल कूद के क्षण थे, तब आप कैसे सीखना ऐसे ही नहीं होता है।
जी। हुँ। बिल्कुल। हुँ।
सीखने के लिए आपको कई बार स्वरों जो जो आपका अगुआ है उसका साथ देना पड़ता है, उसके मुख्य का साथ देना पड़ता है, अन्यथा कोई सीख नहीं सकता, तुरंत वहां नहीं पहुंच सकता।
हुँ। जी। जी, जी।
और तो आप अगर तुरंत पहुंचने की कोशिश करेंगे, बल्कि आप शास्त्रीय संगीत अगर आपने सीखा हो तो आपको पता होगा कि जब हम अलाप लेते हैं तो पहले सिखाया जाता है कि सा रे ग म तक जाओ, प तक जाओ, सीधे नी तक मत जाओ।
हुँ। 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 सीधे नहीं जाओ।
तो प तक जाएंगे फिर जा करके हाँ सीधे नी तक ना जाइए, धीरे धीरे जाएंगे तो आपका स्वर टूटेगा नहीं, आप नी तक पहुंचेंगे तो।
स्टेप बाय स्टेप ही जाएँगे तभी तो जी। हुँ। हुँ।
यानी सा, सातों सर, सर, सर इस पूरे सरगम को पाने के लिए स्वर ना टूटे, इसके लिए आपको रियाज करना पड़ेगा।
जी। रियाज़ करना पड़ता है।
और रियाज करने के लिए कभी-कभी म से लौटना पड़ेगा, कभी-कभी प से लौटना पड़ेगा, म, ठीक है।
जी। जी।
तो इसलिए ये बहुत प मतलब पंचम स्वर और म मतलब मध्यम स्वर, हाँ ठीक है।
जी। मध्यम स्वर। तो मैम अभी 5 मिनट और शेष हैं हमारे इस सत्र में। तो अ, जैसा कि आप बताया था हम कुछ कठिन शब्द भी आप बीच-बीच में बता रही हैं और एक और शब्द आया है अनहद।
जी जी जी।
तो उसका भी मीनिंग हम अपने स्टूडेंट्स को अ, बताना चाहेंगे मैम।
हम्म आ, अनहद जो होता है, अनहद का मतलब होता है जिसकी हद नहीं, सीमा नहीं, असीम, असीम जिसको कहेंगे, है ना।
जी, जी। अनहद।
तो अनहद मतलब एक ऐसा स्वर, स्वर वहां पहुंच जाना जिसकी कोई सीमा नहीं, जिसका जो स्वरों में नहीं बंधेगा, यानी सा रे ग म प ध नी, ये जो स्वर सात स्वर हैं इसके ऊपर पहुंच गया वो, स्वरों में नहीं बंधा, वो अपना अलाप ले रहा है और वहां पहुंच गया।
हुँ। जी। हुँ, हुँ। जी।
तो वहां तक पहुंच करके जिस जिसको लौटाना, जिसको तार सप्तक से ये जुड़ा हुआ है, जिसको लौटाना बहुत मुश्किल, अनहद।
जी, जी।
फिर इसी को इसीलिए कहा कि एक जंगल की तरह है ये, जब वहां जब कोई स्वर पहुंच जाता है तो वो स्वरों के जंगल में खो सा गया, जैसे जंगल में कोई व्यक्ति खो जाता है वैसे स्वरों के जंगल में कोई खो सा गया हो।
तो जी। जी।
तो ये अपने आप में महत्व, ये खो जाना क्या है, ये मग्न हो जाना, लीन हो जाना, लीन हो जाना।
हुँ।
जब आप किसी चीज में लीन हो जाएंगे ना, तब आपको आपको याद नहीं रहेगा कि आप शुरू कहाँ से आपने किया था।
और हुँ। और मैम संगीत तो ऐसा ही है कि संगीत ऐसी चीज़ है कि इसमें अ, इंसान लीन ही हो जाता है, खो जाता है संगीत सुनते-सुनते।
बिल्कुल बिल्कुल।
जी।
तो प्रेरणा साथ छोड़ती हुई, उत्साह अस्त होता हुआ, तार सप्तक में जब बैठने लगता है उसका गला, प्रेरणा साथ छोड़ती हुई, उत्साह अस्त होता हुआ, आवाज से राख जैसा कुछ गिरता हुआ, तभी मुख्य गायक को गायक को ढाढ़स बधाता कहीं से चलाता है संगत संगतकार का स्वर।
जी।
ये भी महत्वपूर्ण है कि प्रेरणा जब उसकी छूटने लगती है मुख्य गायक की, ऐसा लगता है जिस प्रेरणा से वो चला था वो उसका साथ उससे छूटने लगा, यानी जब सर, उस पर अनहद पे पहुंचा, उत्साह उसका धीरे धीरे ऐसा लगता है कभी वो भटक सा गया, कभी वो अपने स्वर से कहीं भटक सा गया, तब राख जैसा आवाज, ये बहुत महत्वपूर्ण है, राख जैसा, जैसे बुझता हुआ सर धीमी आवाज में ये संगतकार जो है उसको याद दिलाता है।
जी, जी। हुँ, हुँ। हुँ। जी।
क्योंकि हमारे पास समय कम है इसलिए हम जल्दी जल्दी ही इसको आगे चलेंगे, दो तीन बातों को कहते हुए, है ना।
जी।
तो आ, ये उत्साह अस्त होता हुआ कहीं से आ जाता है संगतकार का स्वर, कहीं से आ जाता है, एक और महत्वपूर्ण है, कहीं से शब्द जो आना ये और ध्यान दिला रहा है कि हमारा ध्यान तो मुख्य गायक पर रहता है, हमारा ध्यान पूरी तरह मुख्य गायक पर रहता है, लेकिन मुख्य गायक के गायन के साथ कहीं से धीरे से एक संगतकार भी आ जाता है, तब हमारा ध्यान जाता है संगतकार पर, अन्यथा जाता ही नहीं है।
हुँ। हुँ। हुँ, जाता ही नहीं।
धीरे से हमारा ध्यान जाता है जब वो खो चुका होता है और अचानक कोई याद दिला रहा होता है, तब हमारा ध्यान संगतकार पर जाता है।
हुँ। हुँ।
तो कहीं से शब्द भी इसमें महत्वपूर्ण है कि कहीं से आ जाता है।
जी।
ऐसा लगता है जिसको कभी हमने एकदम गौण समझा था, नगण्य ध्यान भी नहीं गया था हमारा, अनदेखा किया था, उस पर हमारा ध्यान जाता है।
हुँ। हुँ। जी।
तो ये अपने आप महत्वपूर्ण है। और कभी कभी वो यूं यूं दे देता है उसका साथ, कभी कभी ऐसा भी होता है कि वहीं कभी कभी अलाप लगा देता है वो भी, और ये भी याद दिलाते हुए कि फिर गाया जा सकता है यह गाना।
हुँ, यूँ ही। जी। हुँ, हुँ।
ये बहुत महत्वपूर्ण है कि फिर गाया जा सकता है, क्योंकि जो मुख्य गायक गा चुका है उसको नए तरीके से फिर से गाया जा सकता है, जो कहा जा चुका है उसे फिर से कहा जा सकता है, लेकिन तरीका नया होगा। बहुत से लोगों ने मीरा के गीतों को गाया है, बहुत से लोगों ने कबीर को गाया है, लेकिन कुमार गंधर्व अपनी तरह से गाते हैं और बहुत से और लोगों ने दूसरी तरह से गाया है, तो सब भीमसेन जोशी अपनी तरह से गाते हैं, तो सबका अपना अंदाज है अपने तरीके से, और नए लोग नए तरीके से उसको प्रस्तुत कर सकते हैं।
हुँ। बिल्कुल। जी। बिल्कुल।
ऐसा नहीं है कि वो फिर से गाया नहीं जा सकता है।
बिल्कुल, सबके गायन की अलग-अलग शैली है और सभी खूबसूरती से गाते हैं।
बिल्कुल, ये बहुत,
जी।
और सबसे महत्वपूर्ण है अंतिम पंक्ति जिसमें आता है कि और उसकी आवाज में जो एक हिचक साफ सुनाई देती है या अपने स्वर को ऊंचा न उठाने की जो कोशिश है उसे विफलता नहीं, उसकी मनुष्यता समझा जाना चाहिए।
हुँ।
इस पूरी कविता का की वर्ड्स जिसको कहते हैं, की लाइन, बीज वाक्य है ये, जिसमें ये कहा जा रहा है कि वो जानबूझकर धीमा रखता है अपना स्वर, ना कि वह धीमा गाता है, बल्कि वह जानबूझकर, क्योंकि उसको स्वर मिलाना है किसी के साथ, किसी का साथ देना है, किसी का संगत करना है, इसलिए वो जानबूझकर उसे इसकी हिचक जो वो हिचक नहीं है, वो साफ सुनाई देती है, वह कोशिश करके लाई गई है और वह उसको असफलता नहीं है बल्कि उसकी मनुष्यता है।
हुँ। जी। हुँ। हुँ।
ये मनुष्य होने का परिचायक है कि वह साथ दे रहा है, वो किसी की संगत की भूमिका में है और अपनी भूमिका का निर्वाह कर रहा है।
बिल्कुल मैम।
तो भूमिका के निर्वाह में वो यहाँ पर है।
बहुत ही खूबसूरत।
तो ये पूरी कविता एक कह सकते हैं मनुष्यता और और संवेदना की ओर ले जाती है, मनुष्यता की, मनुष्य को मनुष्यता सिखाती है, यूं कह सकती हूँ।
जी। जी, संध्या मैम बहुत ही खूबसूरती के साथ आपने इस संगतकार पाठ का आपने परिचय दिया और बहुत ही विस्तार से बताया कि इसका मतलब क्या है और गायक के साथ संगतकार की भूमिका भी बहुत महत्वपूर्ण होती है। आप यहाँ आए और हमारे जो स्टूडेंट्स एंड लर्नर्स हमें देख रहे हैं उन्हें इस पाठ के परिचय दिया और बहुत ही खूबसूरती के साथ आपने इसके पहलुओं को बताया। आपका बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद ma'am. So dear students and learners, बहुत ही खूबसूरत था ये आज का पाठ संगतकार। हमें उम्मीद है कि आपने बहुत ही अच्छे से समझा होगा और आप दोबारा से देख सकते हैं इसे। और हम आपको बताना चाहेंगे कि हमारा ये सत्र यहीं संपन्न होता है, लेकिन आप कहीं मत जाइए क्योंकि अभी कुछ ही पलों में हम फिर से हाजिर होंगे साइंस का एक सत्र लेकर कक्षा 10 के स्टूडेंट्स के लिए। लेकिन हमें दीजिए इजाज़त, नमस्कार।